So hello everyone, welcome back to my channel Asni nursing education. तो आज हम बात करते हैं epilepsy या मिर्गी की समस्या पे कि जैसे किसी को मिर्गी है या मिर्गी की समस्या है तो उसके जो लक्षण हैं, कौन से लक्षण मतलब कैसे पता चलेगा उसे मिर्गी है और किस कारण की वजह से मिर्गी हो रही है और उसमें इमरजेंसी में यूज़ होने वाले कुछ ऐसे इंजेक्शन और उसकी टैबलेट के बारे में बात करेंगे कि जैसे किसी को मिर्गी पड़ रही है, मिर्गी का दौरा है तो उस टाइम पे ऐसे कौन सा इमरजेंसी इंजेक्शन दे जिससे कि हम मिर्गी को कंट्रोल कर सकें, इसके बारे में जानेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो मिर्गी है वो होता क्या है। तो जो हमारा शरीर है उसमें जो तंत्रिकाएँ या नर्व होती है ना, बहुत सारी तंत्रिका नर्व्स होती है ना, इसमें क्या होती है, इसमें प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से हमें मिर्गी पड़ती है। अब ये प्रॉब्लम कैसे हो जाती है, तो ये क्या होती है, आनुवांशिकी भी हो सकती है या किसी को इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है, जैसे कि मेनिनजाइटिस हुआ था, मतलब दिमागी बुखार की वजह से हो सकता है, या जब मदर के पेट में बच्चा होता है तो उस टाइम पे कोई इन्फेक्शन हुआ होता है, इसकी वजह से भी हो सकता है, या हमारे दिमाग में ऑक्सीजन की कमी हो गई, इसकी वजह से हमें मिर्गी पड़ सकती है। साथ ही साथ ट्यूमर हो गया है या कोई स्ट्रोक की समस्या है या कभी किसी का एक्सीडेंट हुआ था, सर में घाव हो गया था, इन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है, हमें epilepsy देखने को मिलती है या मिर्गी हो सकता है, ठीक है। तो अगर हमें मिर्गी हो गई तो हमें कैसे पता चलेगा कि मिर्गी है, तो उसके लक्षण के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो जो इसके लक्षण हैं उसमें क्या होता है, वो अबनॉर्मल बिहेवियर शो करने लगता है, मतलब जो उसका बिहेवियर था बहुत अजीब सा हो जाता है, जिससे वह किसी को घूरने लगता है काफ़ी देर तक, या एकदम गिर जाता है, या एकदम कपकपी आ जाती है, उसके हाथ पैर बहुत ज़्यादा हिलने लगते हैं, हाथ पैरों में झंझनाहट सी आ जाती है और वो आसपास की चीज़ें पहचान नहीं पाता है, वह समझ नहीं पाता है, अपनी कॉन्शियस क्या करता है, लो कर देता है, लॉस कर देता है, उसकी कॉन्शियसनेस ख़त्म हो जाती है, वो एकदम चक्कर खा के गिर जाता है, उसकी जो मसल्स होती है, मांसपेशियाँ, उसमें कॉन्ट्रैक्शंस आ जाते हैं, वो भूल जाता है कि उसके साथ हो क्या रहा है, बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो जाती है। तो ये कुछ लक्षण हैं मिर्गी के कि मिर्गी मतलब कैसे पता चलेगा कि मिर्गी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की कि ऐसे कौन-कौन से ट्रीटमेंट है, मतलब कौन सी टैबलेट, कैप्सूल्स है या कुछ ऐसे इंजेक्शन है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हमारी टैबलेट आती है कार्बामाज़ेपाइन। तो जो कार्बामाज़ेपाइन होती है वो टू हंड्रेड एम जी होती है, हम टी डी एस में चलाते हैं, मतलब तीनों टाइम हम इसे दे सकते हैं। साथ ही साथ अगर ये ना दें तो हमारे पास दूसरी टैबलेट होती है हमारी सोडियम वॉल्पोरेट, ये भी हम सुबह शाम दे सकते हैं। ये भी हमें क्या करती है, मिर्गी की समस्या से छुटकारा दिलाती है, मतलब ऐसी मिर्गी की समस्या में बहुत ही अच्छा काम करती है। साथ ही साथ नेक्स्ट टैबलेट हमारी आती है vitamin B one, vitamin B six, vitamin B twelve, ये भी हम क्या करते हैं, सुबह शाम दे सकते हैं। अब ये क्या करती है, तो जो हमारे नर्व्स के फंक्शन को अच्छा करती है, मतलब अगर नर्व में प्रॉब्लम है, मतलब जो नसें हैं, नसों में पेन है, कोई दिक्कत हो रही है ना, तो नसों की दिक्कत को सही करती है। ये बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, जो हमारे बॉडी में नसों में दिक्कत है, झंझनाहट होती है, उसको ठीक करता है।
साथ ही साथ नेक्स्ट हमारा कैप्सूल आता है ओमीप्राजोल। तो ओमीप्राजोल ये क्या होता है, खाना खाने से आधा घंटे पहले लेते हैं या खाना खाने के आधे घंटे बाद भी ले सकते हैं, मतलब दो बार ले सकते हैं। तो ये गैस का कैप्सूल होता है जो बहुत ही अच्छा होता है, जिसे हम कोई भी टैबलेट खाते हैं लंबे टाइम तक तो ये प्रॉब्लम ना दे, इसलिए हम क्या करते हैं साथ में एक गैस का कैप्सूल देते हैं। नेक्स्ट टैबलेट हमारी आती है, फिर नेक्स्ट टैबलेट आती है हमारी क्लोनाजेपाम। जो हमारी क्लोनाजेपाम होती है zero point five M G होती है, ये हम क्या करते हैं सोते टाइम देते हैं। अब इसका यूज़ क्या होता है, ये पैनिक अटैक के लिए काम करती है। जैसे कोई पैनिक अटैक बहुत ज़्यादा चिंता थी या बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं तो उस टाइम पे ये क्या करती है, हमारी जो चिंता होती है, एनजाइटी होती है, उसको कम करती है, तो इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं इंजेक्शन की। अगर किसी को बहुत ज़्यादा सीवियर मिर्गी का अटैक आया है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है उसे, ठीक है, तो उस टाइम पे हम कौन से इंजेक्शन का यूज़ करें, क्योंकि इंजेक्शन बहुत ज़्यादा फास्ट काम करता है। तो इंजेक्शन में आता है फर्स्ट हमारा फिनोबार्बिटॉन इंजेक्शन, ठीक है। तो जो फिर वो फिनोबार्बिटॉन इंजेक्शन होता है वो क्या करते हैं, हम हाफ एम्पुल देते हैं, मतलब आधा देते हैं, फुल नहीं देते हैं, और आईएम देते हैं। और जब बहुत ज़्यादा इमरजेंसी की कंडीशन होती है हम तब इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा इंजेक्शन आता है हेलोपेरिडोल। तो जो हेलोपेरिडोल इंजेक्शन होता है वो एक एम्पुल लगाते हैं, आईएम भी दे सकते हैं, आईवी भी दे सकते हैं, जब ज़रूरत होगी हम तब देंगे, ठीक है। तो ये क्या करती है, ये हम सिजोफ्रेनिया में भी दे सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा इंजेक्शन आता है प्रोसाइक्लिडिन। तो जो हमारा प्रोसाइक्लिडिन इंजेक्शन होता है वो भी हम एक एम्पुल लगा सकते हैं, I am आई वी दोनों तरीके से दे सकते हैं। और ये पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग देते हैं कि हमें दो टाइम देनी है या तीन टाइम इंजेक्शन लगाने हैं, ठीक। और जो इंजेक्शन है ये काम क्या करता है, जो हमारी मसल्स या जो मांसपेशियाँ होती हैं उनको रिलैक्स करता है, ठीक करता है। मतलब जो उसकी स्टिफनेस थी, जो जैसे अकड़ जाते हैं हाथ पैर, उसको क्या करता है, ठीक करता है। तो जो हमारे मसल्स को रिलैक्स करता है, तो ये उसके काम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो ये कुछ इंजेक्शंस और टैबलेट के बारे में हो गया जो मिर्गी में उपयोग होते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.